नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Malai Veg Grill Sandwich। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है, सब्जियों से भरपूर, एकदम टेस्टफुल। तो आप ये कोई भी पार्टी में बना सकते हैं या फिर कोई स्पेशल ओकेशन पर बच्चों को बना के दीजिए सुबह के नाश्ते में भी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो Malai Veg Grill Sandwich है ना, इसके लिए ना सबसे पहले हमें स्टफिंग बनानी है एकदम सारी सब्जियों से भरपूर। तो एक हमें बाउल ले लेना है, इसके अंदर आपको डालना है एक कप एकदम बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। यहाँ पर एक गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया था, वो डाल दिया। एक छोटे प्याज को बारीक काट लिया था। एक चौथाई कप जितने बॉयल स्वीट कॉर्न, एक बारीक टमाटर कटा हुआ, दो कटी हुई हरी मिर्ची और एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, धनिया के पत्ते, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच ऑरिगेनो डालना है, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच बना हुआ ज़ीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको आपको अच्छे से मिक्स करना है। आप नमक और अपने मसाले अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर आपको डालनी है मलाई। तो यहाँ पर एकदम घर की फ्रेश मलाई जो दूध के ऊपर जम जाती है ना, वो डाली है मैंने। तो तीन बड़े चम्मच भरकर मैंने डाली है। अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है सब्जियों के अंदर इसे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम गैस को ऑन करेंगे और ये जो ग्रिल पैन आता है ना, इसे मैंने गरम करने रख दिया है। ब्रेड आपको लेनी है कॉर्नर्स बिना वाली, आप चाहें तो कॉर्नर्स वाली है आपके पास तो कॉर्नर्स को कट कर ले। तो दो स्लाइसेस लेने हैं, इसके ऊपर अच्छे से आपको बटर लगाना है। सबसे पहले बटर लगाने के बाद इसके ऊपर आपको ये हमारी जो बनाई हुई सब्जियों से भरपूर मलाई वाली जो स्टफिंग है वो आपको इसके अंदर अच्छे से लगानी है। और ये जो बटर वाला साइड है ना दूसरी स्लाइस का, इसके ऊपर आपको रख देना है और हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस करना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं कीजिएगा। अब इसके ऊपर आपको अच्छे से बटर लगाना है, काफ़ी टेस्ट बढ़िया आता है बटर से। अब तवा भी अच्छे से गर्म हो गया है तो हमारा ये जो बटर वाली साइड है वो हमें ये जो ग्रिल पैन है ना उसके ऊपर उसके साइड पर डालनी है। और जहाँ पर हमने बटर नहीं लगाया था ना दूसरी साइड पर, हमें अब बटर उसकी साइड पर भी लगाना है अच्छे से। बस आपको लगे कि नीचे से सिकना शुरू हो गई है तो इस तरह से हम पलट लेंगे और इसे हम अच्छे से सेकेंगे। और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया ये मार्क्स आ रहे हैं ग्रिल के। और ये जो सैंडविच है ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से ये सिक गई है तो इसे हम निकाल लेंगे। और इसी तरह से मैंने ये दूसरी भी बना ली है, इस पर भी बटर लगा लिया था। बटर वाली साइड आपको ये तवे पर रख देनी है, यानी कि पैन में। और जहाँ पर आपने बटर नहीं लगाया है, पैन में रखने के बाद आपको बटर लगा लेना है उसकी दूसरी साइड्स पर और अच्छे से आपको इसे भी सेक लेना है। और आप देख सकते हैं ये भी सेक कर तैयार है। चलिए इसे कट करते हैं।
और इतनी टेस्टी लगती है ना ये, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसे कट कर लिया और आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया सब्जियों से भरपूर हमारी ये Malai Veg Grill Sandwich तैयार है। ये ऐसे ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और आप चाहें तो केचप आप ले सकते हैं। तो आप ये ग्रिल सैंडविच की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.